नमस्ते सभी विद्यार्थियों को। आज हम डिस्कस कर रहे हैं एवेरी MacLeod McCarty experiments के बारे में। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि ग्रिफिथ ने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में कौन ट्रांसफर हुआ था उसकी नेचर का पता ग्रिफिथ नहीं लगा पाया था, है ना, रूपांतरित पदार्थ की प्रकृति का पता नहीं लगा पाया था। तो उस रूपांतरित पदार्थ की प्रकृति का पता लगाने के लिए एवेरी MacLeod McCarty 1933 से 1944 तक इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए। तो इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट किया था, इन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन, जिसको कि ग्रिफिथ ने हीट किल्ड किया था ना, उस एस स्ट्रेन का सेंट्रीफ्यूगेशन किया था अपकेंद्रण, और इसके बॉडी से इसके सभी बायोमोलिक्यूल्स या इसके सभी जैव अणुओं को सेपरेट कर लिया, क्योंकि यही तो देखना था ना कि एस से आर में कौन गया, वो आखिर में वो डीएनए गया या आरएनए गया या प्रोटीन गया या कार्बोहाइड्रेट गया। तो इसने सेंट्रीफ्यूज करके इसकी बॉडी से सारे बायोमोलिक्यूल्स को सेपरेट कर लिया। और अब उसके बाद में देखो क्या किया, ये बायोमोलिक्यूल है कौन सा, आरएनए। आरएनए को लाइव are strand के साथ चूहे पर इंजेक्शन लगाया, चूहा जिंदा रहा। अगेन सेकंड स्टेप, प्रोटीन को लाइव are strand के साथ चूहे पर इंजेक्शन लगाया, चूहा जिंदा रहा। जिंदे का मतलब होता है इनमें निमोनिया रोग नहीं हुआ। अब की बार में लिपिड को लाइव are के साथ मिक्स करके चूहे पर इंजेक्शन लगाया, चूहा जिंदा रहा, मतलब चूहे के निमोनिया नहीं हुआ। नेक्स्ट स्टेप में डीएनए के साथ में लाइव are strand को लेकर चूहे पर इंजेक्शन लगाया, अब की बार चूहे के क्या हो गया, निमोनिया, और चूहे की क्या हो गई, डेथ। तो इससे हिंट तो मिली गई ना कि जब हम पूरा एस स्ट्रेन दे रहे थे हीट किल्ड are के साथ तो भी चूहे के निमोनिया हुआ, और अब हमने उसी हीट किल्ड एस स्ट्रेन के केवल डीएनए को लाइव are के साथ में चूहे पर इंजेक्शन लगाया तो भी निमोनिया हो गया। ये जो सारे बायोमोलिक्यूल्स है ये वही हीट किल्ड एस स्ट्रेन से आइसोलेट किए हैं। अब इस कार्बोहाइड्रेट को लाइव are के साथ मिलाकर चूहे पर इंजेक्शन लगाया, अगेन चूहा जिंदा रहा। तो इससे साथ साफ पता चल रहा है कि जो एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में डीएनए ही ट्रांसफर हुआ था। अगेन इन्होंने क्रॉस चेक किया। अब क्रॉस चेक में क्या किया था, देखो क्रॉस चेक में क्या किया, वो ही जो है ना डीएनए था, हीट किल्ड एस स्ट्रेन का डीएनए प्लस डीएनएज एंजाइम। अब ये डीएनएज एंजाइम है भाई, और इसको किसके साथ में, लाइव are strand के साथ में किस पर इंजेक्शन लगाया? चूहे पर। और अब की बार में चूहा क्या रहा? जिंदा। चूहे के निमोनिया नहीं हुआ। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो डीएनए एंजाइम है ना, ये क्या करता है? डीएनए का पाचन, डीएनए डाइजेस्टिंग एंजाइम होता है डीएनएज। तो इसने डीएनए का पाचन कर दिया, तो डीएनए का ही डाइजेशन हो गया, तो फिर डीएनए तो काम ही नहीं कर रहा है ना। अब ओनली लाइव स्ट्रेन का इंजेक्शन लगाएँगे तो चूहा जिंदा रहा। इससे साफ साफ सिद्ध हो गया कि एस ए आर में डीएनए ही ट्रांसफर हुआ था, अतः उस रूपांतरित पदार्थ की जैव रासायनिक प्रकृति का पता लगाया गया था। इस एक्सपेरिमेंट से क्या सिद्ध हुआ था? इससे रूपांतरित पदार्थ की, ट्रांसफॉर्मिंग मटेरियल की जैव रासायनिक प्रकृति का पता लगाया गया। और इसमें जैव रासायनिक प्रकृति उसकी क्या पता चली? डीएनए। अब देखो ऐसा ही फिर इन्होंने क्रॉस चेक किया था प्रोटीएज एंजाइम के द्वारा और आरएनएज एंजाइम के द्वारा। ये प्रोटीएज एंजाइम किसका पाचन करता है? प्रोटीन का। तो इसमें तो वैसे देखो नया कुछ नहीं है, ये तो सिद्धि हो ही गया था ना कि प्रोटीन से तो निमोनिया हो ही नहीं रहा है। फिर भी इन्होंने protein plus protease plus live R, अब इसका चूहे पर इंजेक्शन लगाएँगे तो वो तो चूहा को तो जिंदा रहना ही था ना भाई, जब प्रोटीन ही नहीं फैला पाया था तो प्रोटीएज तो प्रोटीन का डाइजेशन कर देगा, तो फिर तो कहाँ से निमोनिया होना था। सेम ऐसा ही यहाँ पर किया, आरएनए, आरएनएज और लाइव are के साथ चूहे पर इंजेक्शन लगाया, चूहा जिंदा रहा। तो ये इस, इससे ये साफ साफ सिद्ध हो गया कि ऐसे आर में प्रोटीन और आरएनए तो नहीं गए थे। अब ये अब की बार में यहाँ पर क्या किया, RNA plus RNase plus live R, इसका चूहे पर इंजेक्शन लगाया और अब की बार भी क्या रहा, चूहा जिंदा। ये जो प्रोटीएज एंजाइम है और आरएनएज एंजाइम है, ये रूपांतरण को प्रभावित नहीं करते हैं। रूपांतरण को प्रभावित कौन करता है? डीएनएज। समझ गए? इसी प्रकार की रोचक जानकारियों के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। एप्लीकेशन का नाम है Parul Advani Science. जो अपने YouTube channel का नाम है ना, वही नाम है आपका, जिस पर आपको भारत के सभी एग्जाम्स के थ्योरी कोर्स, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और बायोलॉजी सब्जेक्ट के कोर्स मिल जाएँगे आपको किसी भी इस, मतलब स्टेट के पीजीटी परीक्षाओं के और राजस्थान के RPSC first grade, second grade. Thank you, all the best. अरे।